Hello friends, welcome to Advaya Institute. तो आज हम लोग फिर से इलेक्ट्रोस्टैटिक्स का थर्ड पार्ट लेके आए हैं, जिसमें न्यूमेरिकल को सॉल्व करेंगे। फिर से 10-12 न्यूमेरिकल को हम लोग सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले क्वेश्चन जो है, थोड़ा सा क्वेश्चन बड़ा है लेकिन आंसर बहुत ही छोटा होगा। Three point charges Q minus four Q and plus Q, Q minus two Q and plus Q are place at the point. पहले तो देखो एक्स जीरो, वाई ए और जेड जीरो है ना। दूसरा क्या है, जो माइनस टू क्यू है ये सारा जीरो है, मतलब ओरिजिन पे है। और ये क्या है, एक्स इक्वल टू ए पर है। देखो ये वाई इक्वल टू ए पे है, ये एक्स इक्वल टू ए पे है, और ये वाला कहाँ पे है, ओरिजिन पे है। देख क्वेश्चन से ही पकड़ में आ गया। The magnitude of direction of electric dipole moment vector, तो इसके कारण इलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट वेक्टर पूछ रहा है। तो सबसे पहले हम एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस बना के पहले लोकेट करते हैं कि चार्ज हमारा कहाँ कहाँ पे रखा हुआ है, ठीक है। तो देखो एक चार्ज जो है पहले वाला ये y इक्वल टू ए, ये प्लस क्यू कहाँ है, y इक्वल टू ए, मान लीजिए ये ए डिस्टेंस है तो y इक्वल टू ए पर ये y है और ये x है। एक चार्ज यहाँ पे है, कौन सा चार्ज, प्लस क्यू, और माइनस टू क्यू कहाँ पे है, ओरिजिन पे है। माइनस टू क्यू को यहाँ पे दिखा देते हैं, है ना, क्योंकि तीनों जीरो है, एक्स वाई जेड तीनों जीरो है। और तीसरा क्या है, x equal to zero, y x equal to A पे, sorry x equal to A है और वाई जीरो जेड जीरो, यानी एक चार्ज हमारा ऐसा सिस्टम बन रहा है, है ना, एक प्लस क्यू और बन गया। तो डाइपोल मोमेंट निकालना है, है ना। तो हम ऐसे क्वेश्चन में हम लोग सीखे थे कि इस चीज को माइनस क्यू और माइनस क्यू दो बार लिख सकते हो, है ना। तो एक डाइपोल इधर से इधर की तरफ, हम जानते हैं डाइपोल का डायरेक्शन किधर होता है, माइनस से प्लस की तरफ होता है। तो एक डाइपोल हमारा P जो है इधर की तरफ बन जाएगा और एक माइनस और इस प्लस चार्ज के कारण इधर की तरफ बन जाएगा P। तो नेट जो रिजल्टेंट आने वाला है वो इन दोनों डाइपोल का इधर की तरफ, नेट रिजल्टेंट हमारा इधर की तरफ हो जाएगा, ठीक है। और इस यहाँ पे बात करें, इस पॉइंट कोई P है और इसका कोऑर्डिनेट देखोगे तो क्या होगा, ये x में A और y में भी A और z में जीरो, ये कोऑर्डिनेट हो जाएगा। तो जो नेट रिजल्टेंट हो जाएगा, अगर रिजल्टेंट की बात करें यहाँ पे, आ पी डैश बोल लो, रिजल्टेंट बोल लो, या पी ऐसा लिख दो पी आर, ये जो रिजल्टेंट होगा कैसे निकालते हो, इस डाइपोल और ये डाइपोल तो दोनों सेम ही है, दोनों डाइपोल क्या है, सेम ही है, P square plus P square, है ना, क्योंकि ये दोनों सेम ही है। अब ये पी क्या होता है, Q into A, Q into A, दोनों चार्ज के बीच का डिस्टेंस, तो यहाँ ए ही है, और इसके लिए भी ए, इसका स्क्वायर हो जाएगा, और इसके लिए भी ए ही है तो इसका स्क्वायर हो जाएगा। बस सॉल्व कर लीजिए, ये हो जाएगा क्यू स्क्वायर ए स्क्वायर और ये भी हो जाएगा क्यू स्क्वायर ए स्क्वायर, ठीक है।
Q square A square Q square A square. तो यहाँ से अगर हम बात करें तो क्या हो जाएगा, two Q square A square, तो यहाँ से बन जाएगा रूट टू क्यू ए, ठीक है, रूट टू क्यू ए, ठीक है। और डायरेक्शन किधर हो जाएगा, डायरेक्शन हो जाएगा कि ए ए और जीरो को मिलाने वाला लाइन। तो इसका आंसर कौन बनेगा, इसका आंसर बन जाएगा जीरो जीरो से लेकर ए ए और जेड जीरो को मिलाने वाले लाइन और रूट टू ए क्यू। अच्छा क्वेश्चन है बट बहुत आसानी से सॉल्व हो गया। चलिए इस क्वेश्चन का आंसर बताइए आप लोग। Dielectric constant of pure water is इतना, परमिटिविटी क्या होगा, परमिटिविटी क्या होगा बताइए। डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट दिया हुआ है तो हम जानते हैं डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट का वैल्यू क्या होता है, फॉर्मूला डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट का के इक्वल टू पढ़े थे इप्सिलॉन बाई इप्सिलॉन not होता है, पढ़े थे, और के दिया हुआ है, हमको इप्सिलॉन निकालना है, तो इप्सिलॉन क्या हो जाएगा, यहाँ से, यहाँ से इप्सिलॉन हो जाएगा के इंटू इप्सिलॉन not, के का वैल्यू 81 दिया हुआ है, है ना। और ये बोर्ड एग्जाम्पल में, एग्जाम में पूछ लिया है कि डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट वाटर का कितना होता है। अगर बिहार बोर्ड की बात करो तो वहाँ पे क्वेश्चन आ गया था, तो डायरेक्ट पूछ लेता है। और इप्सिलॉन not की बातें करें तो इप्सिलॉन not का वैल्यू आपको याद होना चाहिए eight point eight five four into ten power minus twelve, और जब इसको मल्टीप्लाई कीजिएगा तो ये आंसर आ जाएगा ऐसे भी seven point one seven into ten power minus ten M K S unit में आएगा। आपको मल्टीप्लाई करके चेक कर लेना होगा, है ना, है ना। ऐसे भी आप अगर ऐसा सोचो कि ये 80 है और ये 90 है, तो ये 90 है, ये 90 है और ये 80 है, तो नौ अठे बहत्तर ही होता है, नाइन एट जो सेवेंटी टू के आसपास वाला जो नंबर होगा वही आएगा। आप अप्रॉक्स भी लगा सकते हो, नाइन एट ये नाइन है और ये ये एट्टी है, तो नाइन एट जा सेवेंटी टू, पावर में जो दिया था ये ए आंसर हो जाएगा इसका। चलिए अगला क्वेश्चन जो है वो बोल रहा है कि थ्री चार्जेस, थ्री चार्जेस, ये देखिए यहाँ पे क्या रखा हुआ है, इक्विलेटरल ट्रायंगल के कॉर्नर पे रखा हुआ है। तो electric force on the charge placed at the centre, अच्छा सेंटर पे एक चार्ज रखा हुआ है, देखिए छोटा सा एग्जांपल समझाते हैं ये डायग्राम से। यहाँ पे थ्री चार्ज रखा हुआ है और यहाँ पे एक छोटा सा चार्ज क्यू रख दिए, ठीक है। अच्छा एक चार्ज रखा हुआ है और इसका लेंथ एल है, तो देखो इसके कारण इस पे क्या होगा, रिपल्सन होगा, इसके कारण, इसके कारण इधर की तरफ रिपल्सन और इसके कारण इधर की तरफ रिपल्सन, और सबका डिस्टेंस तो सेम ही होगा, ऐसे ए बाई रूट थ्री हो जाता है, याद रखना है। और ये, ये डिस्टेंस सेम, ये डिस्टेंस सेम, तो अगर हाँ, और ये दोनों के बीच का एंगल क्या होगा, सेम, या इन दोनों के बीच का एंगल भी सेम, या इन दोनों के बीच का एंगल भी सेम, तो एंगल भी सेम है, दो वेक्टर का रिजल्टेंट निकाल लोगे, है ना, और दो तीनों फोर्स इक्वल हो जाएगा, तीनों फोर्स भी इक्वल हो जाएगा। अगर ये ए है और ये बी है और सी है, तो एफ ए जो होगा उसका मैग्नीट्यूड एफ बी के मैग्नीट्यूड और एफ बी एफ सी का मैग्नीट्यूड तीनों सेम हो जाएगा, ठीक है। और एंगल भी क्या है, इक्वली इंक्लाइंड है, तो इसका रिजल्टेंट कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। इसका रिजल्टेंट कितना हो जाएगा, जीरो। ऐसे टू वेक्टर है और इन दोनों की बात करो तो कितना बनेगा, ये थर्टी ये थर्टी, तो ये वन ट्वेंटी, और वन ट्वेंटी पे होता है तो रिजल्टेंट ए हो जाता है, तो ए अपने को पता है, तो इसका आंसर जीरो आने वाला है। ऐसे भी तीनों इक्वल है और इक्वली इंक्लाइंड है तो रिजल्टेंट जीरो होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर चार में आते हैं। क्वेश्चन नंबर चार क्या बोल रहा है, सो ध्यान से पढ़िए। क्वेश्चन नंबर चार बोल रहा है कि equal charges Q are placed at the four corner ABC of a square of length L, magnitude of force on charge at B will be. चलिए चार चार्ज रखा हुआ है, है ना, फोर इक्वल चार्जेस कहाँ पे रखा हुआ है, इसके कॉर्नर पे रखा हुआ है, रख लीजिए four charge, plus Q plus Q plus Q और प्लस क्यू, ठीक है। और साइड हमारा दिया हुआ है स्क्वायर का ए, क्वेश्चन में, क्वेश्चन में साइड दिया हुआ है, ये ए है, ये बी है, ये सी है और ये डी है। तो हमसे क्वेश्चन में पूछा है कि बी पे जो फोर्स लगेगा वो कितना लगेगा। तो देखो यहाँ से इस फोर्स के कारण इधर पे एक रिपल्सन फोर्स काम करेगा, रिपल्सिव फोर्स ए के कारण, और एक सी के कारण इधर की तरफ रिजल्टेंट काम करेगा, एफ सी बोल दे, और एक डायगोनल के कारण भी तो आएगा इधर से, तो इसको दूसरे कलर से दिखाते हैं, एक डायगोनल के कारण आ जाएगा एफ सी, एफ डी के कारण, ठीक है। तो अगर एफ ए और एफ सी के कारण जो नेट फोर्स है वो तो सेम हो जाएगा, क्यों, K Q one Q two Q one Q two by R square, R square की जगह ए स्क्वायर, यानी आ जाएगा K Q square by A square, है ना, दोनों सेम है। और इसका रिजल्टेंट निकाल सकते हो आप, है ना, इसका रिजल्टेंट आप निकाल सकते हो। पहले एफ डी के कारण निकाल लो, तो डी के कारण जो फोर्स हो जाएगा के क्यू, क्यू तो ठीक है, और जो डिस्टेंस होगा ये डायगोनल हो जाएगा इसका यहाँ से यहाँ तक, तो ए रूट टू होता है, है ना, तो ए रूट टू का स्क्वायर कर लो, तो इसका स्क्वायर करेंगे तो K Q square by two A two हो जाएगा, टू ए स्क्वायर हो जाएगा, तो फोर्स आ गया, है ना, फोर्स आ जाएगा। अब हम रिजल्टेंट की बात करें, और ये देखो दो वेक्टर 90 पे होता है तो इसका रिजल्टेंट क्या हो जाएगा, देखो जो एफ नेट होगा वो रिजल्टेंट, रिजल्टेंट किसका, ए और सी का, ए और सी का रिजल्टेंट हो जाएगा। तो ए सी का रिजल्टेंट तो इसी डायरेक्शन में हो जाएगा ऐसे ही, क्योंकि रूट टू ए हो जाएगा। और डी का तो डायरेक्शन में है ही, डी का जो फोर्स है वो उसी डायरेक्शन में है। तो इसका निकालिए, दोनों क्या हो जाएगा, देखिए यहाँ से ए और बी, ए और सी तो सेम है, यानी root two, root two, two F A square plus F D, यानी यहाँ से root two F plus F D, root two F plus F D, और रूट टू एफ का वैल्यू क्या है, K Q square by A square, और यहाँ से क्या है एफ डी का, K Q square by two A square, two A square. Common क्या क्या हो सकता है यहाँ से, यहाँ से अगर हम कॉमन की बात करें तो कॉमन कर सकते हैं K Q square by A square, K Q square by A square common किया तो यहाँ बच जाएगा रूट टू और यहाँ से बच जाएगा वन बाई टू, तो ये हो जाएगा two root two plus one, ऊपर में आएगा two root two plus one, देखो यहाँ से two root two plus one by two, ठीक है, ये वाला। और हमको फोर बाई एप्सिलॉन नॉट के फॉर्म में वैल्यू है तो के को रख लो one by four pi epsilon naught और Q square by A square. तो इसका ऑप्शन बन जाएगा कौन सा, C number, C number two root two plus one by two Q square by four pi epsilon naught A square. अच्छा यहाँ पे स्मॉल क्यू लिया है, हम कैपिटल क्यू पे सॉल्व किए तो घबराना नहीं है, आंसर वही हो जाएगा। चलिए, the magnitude of electric intensity E in such that an electron placed on, uh, it would experience an electric force equal to weight. तो इलेक्ट्रॉन और इलेक्ट्रिक फोर्स बराबर है, तो electric force F equal to M G यहाँ, और इसको बैलेंस कर रहा है तो एफ ई को क्या लिखोगे, क्यू ई एम जी, और इलेक्ट्रॉन का चार्ज ई है तो E equal to M G. हमको क्या चाहिए था, electric field intensity E, तो एम जी बाई ई हो जाएगा। ये तो आसान सा क्वेश्चन दिए थे, है ना, एम जी बाई ई हो जाएगा। चलिए अब question number, question number, uh, last six number, sorry six number क्या बोला है, द ध्यान से सुनिए, the distance between the two charges 25 microcoulomb and 36 microcoulomb, ये 11 सेंटीमीटर, अ, रखा हुआ है एक दूसरे से, और बोला है कि electric field intensity जीरो कहाँ पे हो जाएगा, ये पूछ रहा है, है ना। तो इसका शॉर्टकट फॉर्मूला होता है, है ना, अगर आप बात करो शॉर्टकट फॉर्मूला से भी निकाल सकते हो, या आप कहीं electric field intensity को जीरो मान लेना इस पॉइंट पर, एक डिस्टेंस को एक्स वन बोल देंगे और एक डिस्टेंस को एक्स टू बोल देंगे। यहाँ पे एक चार्ज है 25 माइक्रोकुलम और यहाँ पे 36 माइक्रोकुलम, है ना। तो बस यहाँ पे ई वन और ई टू हो जाएगा, और यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस जो है वो x equal to eleven centimetre दिया हुआ है, है ना। तो बस क्या रखना है यहाँ पे, फॉर्मूला रख देंगे, नेट जो यहाँ पे नेट, अ, न्यूट्रल पॉइंट मान लो कि इस पे नेट फील्ड जीरो हो जाए, तो इसके कारण और इसके कारण जो नेट फील्ड है वो रख के सॉल्व भी किया जा सकता है, है ना। एक बार ट्राई करते हैं।
तो फील्ड का फॉर्मूला क्या होगा, इसके कारण इधर, इसके कारण मतलब नेट इक्वल एंड अपोजिट होना चाहिए, तो इक्वल हो जाएगा K Q, K Q by R square होता है फोर्स का फॉर्मूला। के क्यू का वैल्यू हो गया 25, माइक्रो है तो कूलम में बदल लीजिए, और बाई are, यहाँ से यहाँ तक के डिस्टेंस को हम लोग अगर एक्स वन को एक्स बोलते हैं तो एक्स टू हो जाएगा इलेवन माइनस एक्स, तो एक्स वन को एक्स बोल लो, और इसका हो जाएगा K into thirty six into ten power minus six, और ये हो जाएगा इलेवन माइनस एक्स, ये एक्स स्क्वायर में, स्क्वायर में क्योंकि, आ, फील्ड है, फील्ड है, तो क्यू से क्यू, के से के, ये, ये कैंसिल हो गया, twenty five by thirty six equal to X square by eleven minus X का स्क्वायर। अब इसको रूट कर लो दोनों साइड, अगर रूट करते हैं तो क्या होगा, देखो यहाँ से अगर रूट कीजिएगा यहाँ से तो ये हो जाएगा root under twenty five by thirty six equal to X by one minus X का आ, इतना ही, क्योंकि स्क्वायर इधर रूट कर दिए, तो five by six equal to X by eleven minus X, तो मल्टीप्लाई कीजिए fifty five minus five X और इक्वल टू सिक्स एक्स, तो fifty five equal to six x plus five x, तो fifty five equal to eleven x, तो एक्स का वैल्यू फाइव सेंटीमीटर हो जाएगा। कहाँ से, five centimetre twenty five coulomb charge वाले से, five centimetre from twenty five coulomb charge, तो इसका आंसर तो ए हो जाएगा। और इसके लिए एक शॉर्टकट भी तरीका होता है। शॉर्टकट तरीका क्या होता है, एक्स वन इक्वल टू हो जाएगा X by total distance by Q two by Q one plus one, X by Q two plus Q one by one. तो एक्स कितना है इलेवन सेंटीमीटर और क्यू टू कितना है थर्टी सिक्स, क्यू वन कितना है ट्वेंटी फाइव और प्लस वन। तो सॉल्व भी कर सकते हो इसको, थोड़ा सा लेंदी तो जाएगा, थोड़ा सा लेंदी जाएगा कैलकुलेशन, लेकिन इसके eleven by root under thirty six plus twenty five by twenty five ये हो जाएगा, और इलेवन बाई छः पाँच ग्यारह, seventy one by twenty five, तो ये फाइव ऊपर चला जाएगा, इलेवन फाइव, और ये देखिए सेवेंटी वन है ना, nine nine eighty one, eight eight जो सिक्सटी फोर, तो fifty five by eight, eight point something आएगा कुछ भी, तो एट से डिवाइड कीजिएगा तो एट सेवन जा फिफ्टी सिक्स है ना, एट पॉइंट कुछ आएगा, तो फाइव के आसपास का वैल्यू होना चाहिए, है ना। फिफ्टी फाइव है और यहाँ सेवेंटी वन है, तो एट एट जा नाइन सिक्सटी फोर और नाइन नाइन जा एटी वन हो जाएगा, तो एट सिक्सटी फोर एट मतलब एट पॉइंट फाइव के आसपास जाएगा, है ना। तो नौ से भाग दो ना, तो नाइन सिक्स जाए यानी फाइव के आसपास आएगा। इससे अप्रॉक्स आंसर, मतलब इसमें कैलकुलेशन लेंदी होगा, लेकिन हम जो मेथड सिखाए कि नेट फोर्स इस पॉइंट पर जीरो मान लो, इस पॉइंट पर जीरो मान लो, तो यहाँ से K Q by R square और यहाँ से इसके कारण K Q by R square और यहाँ से आपका सॉल्व कीजिएगा आंसर आ जाएगा। ठीक है, तो ये सिक्स नंबर क्वेश्चन था। चलिए सेवन नंबर क्वेश्चन देखिए, सेवन नंबर क्वेश्चन देखिए, इसका आंसर क्या होगा। Intensity of electric field required to balance, तो मास दिया हुआ है चार्ज, तो बस क्यू इक्वल टू क्या हो गया, एम जी को बैलेंस कर लेगा। हमको क्या चाहिए था, intensity of electric field E equal to M G by Q, और एम का वैल्यू पता है क्वेश्चन में one point seven into ten power minus twenty seven, G का वैल्यू होता है नाइन पॉइंट एट और क्यू का वैल्यू तो चार्ज है one point six into ten power minus nineteen. Solve कीजिए कितना आ रहा है, देखिए एक बार सॉल्व करके चेक कीजिए कितना आ रहा है, आंसर बन जाना चाहिए। देखिए कितना आंसर आया आपका, I think answer मिल जाएगा, बस फास्ट कैलकुलेट कीजिए, कैलकुलेशन फास्ट होना चाहिए। और अगर आप एग्जाम दे रहे हैं कंपटीशन वाला तो आपका कैलकुलेशन बहुत ही क्विक होना चाहिए। कितना आया देखो, शॉर्टकट अगर किया जाए तो ये 16 है और ये 98 है। 16 सिक्स जा होता है ना, 16 सिक्स जा सिक्सटीन, अ, नाइन्टी सिक्स के आसपास, और ये हो गया सिक्स, वन हंड्रेड टू, मतलब तो कैलकुलेट करना पड़ेगा क्योंकि सब में 1 आ ही गया है। और पावर में अगर ले जाए तो 90 और 17, तो पावर में तो कितना हो जाएगा, पावर में तो माइनस वाला पावर आएगा, तो थोड़ा सा आपको कैलकुलेशन करना पड़ेगा, है ना। तो क्या करते हैं, सो देखो इस डेसिमल से इस डेसिमल को हटा लो और इस पावर के बदले एक 10 नीचे ले लो, तो ये हो गया कितना seventeen into ninety eight by sixteen, और ये हो जाएगा ten power minus twenty seven और प्लस नाइनटीन और माइनस टेन का minus one, twenty eight minus twenty eight minus का नाइनटीन, तो कितना आ जाएगा ट्वेंटी एट माइनस का नाइनटीन यानी ten to the power minus nine आ जाएगा। और इसको डिवाइड कर देना है सिक्सटीन से, है ना। तो सिक्सटीन से अगर इसको डिवाइड कीजिए, पहले तो मल्टीप्लाई कर लो, पल-, पहले इसको मल्टीप्लाई कर लो, कितना seventeen into nineteen eight, ninety eight, seventeen into ninety eight आपका आ जाएगा सिक्स सिक्स थ्री और बाई में डिवाइडेड सिक्सटीन, डिवाइडेड सिक्सटीन, तो फोर पॉइंट के आसपास कुछ गड़बड़ कर लिया हम लोगों ने शायद। One point sixteen to the power nineteen और nine point eight, seventeen into ninety eight कितना आएगा, एक बार फिर से चेक करो, सेवनटीन इंटू सेवनटीन इंटू अगर नाइन्टी एट करते हो, डेसिमल हटा लिया ना, हाँ, तो नाइन्टी एट कर दे इसको, तो नाइन्टी एट करने पाएगा वन, एक मिनट, वन सिक्स सिक्स इतना आएगा, वन सिक्स सिक्स सिक्स, ठीक है। और इसको डिवाइड करना है अपने को one six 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 और divided by sixteen, divided by sixteen अगर कर देते हैं तो आ गया वन जीरो फोर, यहाँ पे आएगा one zero four point one two five. Decimal से पहले आ, एक डबल डिजिट चाहिए, मतलब सिंगल डिजिट चाहिए, तो दो आगे पीछे घसक जाएगा, तो टेन पावर माइनस सेवन वाला आंसर हो जाएगा इसका ए नंबर। कैलकुलेशन करना है, थोड़ा सा टाइम लग गया इसमें, कोई नहीं। चलो अगला क्वेश्चन क्या बोलता है, On rotating a point charge have a charge Q around a charge Q in a coil of radius R, the work done. तो देखिए अगर एक चार्ज है इसी पे घूम रहा है, है ना, तो पोटेंशियल क्या है इसके लिए, तो सेम ही हो जाएगा। से charge Q moving equipotential surface, charge Q, Q moving, charge Q moving on equipotential surface, तो इक्विपोटेंशियल सरफेस पे है तो W equal to Q into V, है ना, तो इक्विपोटेंशियल सरफेस तो वर्क डन तो जीरो हो जाएगा। क्यों? क्योंकि W equal to होता है Q into delta V और इक्विपोटेंशियल सरफेस तो ये जीरो, तो ये हो गया इसका आंसर जीरो। चलिए अगला क्वेश्चन नंबर, ये लास्ट क्वेश्चन है, शायद एक और है। इसमें क्या है कि electric field ऑलवेज परपेंडिकुलर चाहिए। अच्छा देखो ये सरफेस के परपेंडिकुलर नहीं, ऐसा नहीं आएगा, और ये वाला ऐसे आ रहा है, है ना, और ये तो अंदर से है, electric field line surface conductor के अंदर तो होगा ही नहीं, और ये ऐसे निकल रहा है इस पॉइंट पर, ये बाहर की तरफ निकल रहा है, तो ऑप्शन फोर बनेगा। ये सीधा नहीं आ रहा है, ये सरफेस ऐसा थोड़ी है, क्योंकि सरफेस तो इसके परपेंडिकुलर इस पॉइंट पर नहीं ना बनाएगा, इस पॉइंट पर ये परपेंडिकुलर बना रहा है, इस पॉइंट पर ये परपेंडिकुलर दिख रहा है आपको, यहाँ पे परपेंडिकुलर नहीं बन पाएगा, इसलिए ये गलत है। सीधा वाला लाइन यहाँ पे परपेंडिकुलर आपको दिख रहा है, तो ऑप्शन हो जाएगा फोर नंबर। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला फटाफट बनाइए, बनेगा electric field point E, what is the magnitude of point charge due to electric field 30 centimetre away from a magnitude. अच्छा फोर्स दिया हुआ है तो electric field का मैग्नीट्यूड निकालना है, है ना। चलो E equal to क्या जानते हो, E equal to K Q, K Q, by R square यानी ए स्क्वायर, और के का वैल्यू होता है one by four pi epsilon naught, Q हो जाएगा, और आर यहाँ पे तो ई स्क्वायर दिया हुआ है। चलिए हमको क्यू निकालना है, तो क्यू इक्वल टू होगा electric field into four pi epsilon naught R square. Electric field का वैल्यू दिया हुआ है टू न्यूटन पर कूलम दिया हुआ है, one by four pi epsilon naught One by four pi epsilon naught होता है नाइन इंटू नाइन, तो यहाँ पे फोर पाई एप्सिलॉन है तो ये हो जाएगा one by nine into ten power nine. और आर का वैल्यू थर्टी सेंटीमीटर है तो सेंटीमीटर को मीटर में बदलने के लिए सौ से डिवाइड करेंगे और इसको दो बार लिख देते हैं क्योंकि स्क्वायर है। ठीक है, अब बस सॉल्व करना है, आंसर आ जाएगा। देखो यहाँ से तो double zero double zero cancel हो गया, थ्री थ्री जा नाइन, ये भी कैंसिल हो जाएगा और टेन टू दी पावर बच जाएगा कितना आपका, ये एक जीरो यहाँ का बचा हुआ है, ten to the power seven, नीचे में है सेवन, तो आपका आंसर आ गया टू इंटू नाइन, सॉरी ये मल्टीप्लाई में है ना, तो टेन और नाइन और two eleven, two into ten power minus eleven coulomb हो जाएगा। चलिए इस वाले क्वेश्चन का आंसर तो फटाफट बता दीजिए आप लोग। इलेवन नंबर, ये तो आसान है। क्या दिख रहा है, electric field लाइन जहां दूर होता है वहां electric field का स्ट्रेंथ कम होता है, तो ए और सी पॉइंट पर दिख रहा है सेम है और बी पे कम हो जाएगा। ए और सी पे सेम है, बी पे कम है। ए और ई पे सेम है और बी पे कम है। अगर electric field लाइन पास होता है तो वहां पे फील्ड स्ट्रेंथ ज्यादा होता है, तो ए ई और सी पे फील्ड स्ट्रेंथ सेम है और ग्रेटर है एज कंपेरिजन टू बी, क्योंकि बी पे फील्ड लाइन दूर है तो बी पे फील्ड लाइन कम है, लेकिन ए और सी पे इक्वल है और बी से ज्यादा है, तो ऑप्शन बन जाएगा सी। यहाँ लास्ट क्वेश्चन है एक, an electron of mass me initially at rest moves through a certain distance in a uniform electric field in time t1. A proton of mass mp also initially at rest takes an time t to max move through a equal distance in a, this uniform electric field. अच्छा, तो दोनों का टाइम निकालना है बस। तो देखो S equal to U T plus half A T लगा लो दोनों के लिए, S equal to U T plus half A T square. अब कितना घूम रहा है S, ये तो शुरू में रेस्ट है हाफ, और देखो F equal to क्या होता है Q into E, M E लगा लो, एम ए तो क्यू ई, तो एक्सेलेरेशन क्या हो गया Q E by M, acceleration का फॉर्मूला हो गया क्यू ई बाई एम। तो इलेक्ट्रॉन की अगर बात करें तो Q E E by M into T one square, और प्रोटॉन की बात कर रहा है ये भी सेम डिस्टेंस घुमा है लेकिन एस दोनों का सेम है, जीरो प्लस हाफ ये हो जाएगा प्रोटॉन के लिए ना, तो चार्ज तो दोनों का सेम होता है, यहाँ मास ऑफ इलेक्ट्रॉन है मास ऑफ प्रोटॉन है, इंटू टी टू स्क्वायर। अब क्वेश्चन में ये बोला है T two by T one का रेशियो चाहिए, तो दोनों को डिवाइड कर दो, है ना, तो दोनों को डिवाइड कर देंगे तो क्या हो जाएगा, सारा कुछ तो कट जाएगा, ये तो सेम है, दोनों को इक्वेट भी कर लो ना, दोनों सेम है, इक्वल डिस्टेंस टेबल किया है, है ना, इक्वल डिस्टेंस टेबल किया है, दोनों को इक्वेट कर लो। E E by mass of electron into T one square equal to half E E by mass of proton into T two का स्क्वायर। ये ये कट जाएगा, ई से ई कट जाएगा, हमको T one square by T two square चाहिए, तो यहाँ से हो जाएगा M E by M P, और T one by T two अगर निकाल दे तो root under M E by M P हो जाएगा, root under M E by M P, या इसको ऐसा भी लिख सकते हो M E by M P, उल्टा लिख दिया क्या कुछ, T one by T two, हाँ M E by M P हो जाएगा, M E by M P, कुछ गड़बड़ लग रहा है हमको। क्वेश्चन में क्या पूछा, T two by T one, हाँ ठीक है, तो M E by M P हो जाएगा। हमको T two by two T one पूछा है ना, तो उल्टा हो जाएगा, इसका भी उल्टा कर लो। अगर T two by T one निकालना है तो क्या हो जाएगा, इन रूट में ही M P by M E का power one by two. Exam में भी देखिएगा ऐसे ही घुमा के पूछ लेता है, T two by T one दे देगा, उल्टा करके पूछ लेगा। तो ऑप्शन इसका क्या बन जाएगा, ऑप्शन बन जाएगा M P by M E, है ना। तो इस तरह से फिर से क्वेश्चन को सॉल्व किया गया। और अगर वीडियो पसंद आ रहा हो तो लाइक कर दीजिएगा, कमेंट कर दीजिएगा, है ना। और फिर मिलेंगे और ढेर सारे क्वेश्चन के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए थैंक यू।